मेरा जमीर मेरा एतबार बोलता है, मेरी जुबां से परवरदिगार बोलता है, कुछ और काम तो उसे आता ही नहीं, मगर वो झूठ बहुत शानदार बोलता है। क्या बात है, वाह। आज हम बात करेंगे दोस्तों rahat indori की। भारत के बहुत बड़े शायर, उर्दू के बहुत बड़े शायर, जो लिखा लोगों ने हाथों हाथ लिया। इनकी शायरी तो इतनी ज्यादा फेमस है, गजलें इतनी ज्यादा फेमस है, लोग कार के पीछे लिखवा लेते थे। ट्रेंडिंग शायर हैं rahat indori। तो आज हम rahat indori की बात करेंगे। इससे पहले मैंने जॉन इलिया पे लेक्चर लिया था, बहुत अच्छा उसको रिस्पॉन्स मिला, शानदार रिस्पॉन्स मिला, तो मुझे लगा शायरों पे भी बायोग्राफी करनी चाहिए। तो फिर से महफिल जमाइए दोस्तों, कमेंट बॉक्स आपका है, rahat indori की शायरियों से भर दीजिए कमेंट बॉक्स को। क्या बात है, इरशाद। तो आज हम rahat indori की बात करेंगे। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ-, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सिरन्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पे चल के पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का ऐप आ गया है, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए। मैंने बहुत सारे माइक्रो कोर्सेज बनाए हैं, साथ ही साथ यूपीएससी का स्मार्ट कोर्स भी अवेलेबल है, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम rahat indori की बात करें, राहत कुरैशी, इनका जो नाम था सरनेम बदल लिया क्योंकि इंदौर के थे तो इंदौरी लग गया। वैसे ज्यादातर शायरों के साथ यही होता है, जिस शहर से वो बिलोंग करते हैं वो शहर का नाम उनके पीछे लग जाता है, ठीक है ना, और एक ट्रिब्यूट है एक तरीके से। तो राहत कुरैशी जो बाद में rahat indori हो गए, इनका जन्म, अरे वाह, 1 जनवरी 1950 में हुआ। तो जन्म तिथि देखिए 1 जनवरी, ठीक है, तो 1 जनवरी न्यू ईयर के दिन पैदा हुए इंदौर में। आपको पता ही है मध्य प्रदेश का बहुत ही खूबसूरत शहर है इंदौर, क्लीनेस्ट सिटी। जब भी क्लीनलीनेस इंडेक्स आता है इंदौर हमेशा टॉप पे रहता है, बहुत ही खूबसूरत शहर है। तो मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में पैदा हुए ये। गरीब थे, काफी दिक्कत थी, गुजर बसर करना इतना आसान नहीं था, गरीबी काफी ज्यादा थी, गुर्बत की जिंदगी थी। दोस्तों rahat indori बताते हैं कि जब मैं घर में रहता था, 4 भाई बहन थे, ठीक है, इनकी 2 बड़ी बहनें हैं, तहजीब और तकरीब, एक बड़े भाई हैं, ठीक है, और एक छोटे भाई हैं, और माता पिता। पिताजी बहुत अमीर तो थे नहीं, ठीक है, कपड़े की मिल में काम करते थे, क्लॉथ मिल वर्कर थे, ठीक है ना। अब ऐसा था कि rahat indori जब घर में होते थे, जब लेटा करते थे, तो अपने छत को देखते थे। छत क्या, छप्पर था, ठीक है, छप्पर था और छप्पर में पैबंद लगा था, तो उस पैबंद को देखा करते थे कि ये गरीबी गुर्बत कब दूर होगी। लेकिन दोस्तों एंजॉय करते थे, हर एक चीज में rahat indori ने एंजॉय किया और वहां से कविता निकाल ली। लेकिन कविता इनका पैशन नहीं था, पोएट्री इनकी पैशन थी ही नहीं। बाद में इन्होंने शायरी और गजलें लिखना शुरू की। इनका पैशन है पेंटिंग, ये पेंटर, इन्होंने 10 साल एज अ पेंटर काम किया, ठीक है।
प्रोफेशनल पेंटर नहीं, आप वो मत समझिएगा जैसे एम एफ हुसैन, नहीं, वो वाले पेंटर नहीं। मुश्किलों भरा वक्त था दोस्तों, घर में कंट्रीब्यूट करना, पैसे से कंट्रीब्यूट करना बहुत ज्यादा जरूरी था। चित्रकारी में रुचि थी, तो इन्होंने जो साइन बोर्ड होते हैं, जो एड्स होते हैं, होते हैं ना उस तरीके के, वो डिजाइन करने शुरू किए। और प्रतिभा इतनी ज्यादा थी कि जब ये साइन बोर्ड डिजाइन करते थे, इनका नाम हो गया था। लोग इनसे साइन बोर्ड डिजाइन करने के लिए एक एक महीना वेट करते थे। दस साल तक इन्होंने ये काम किया, लेकिन फिर एकदम से शायर बनना है, गजलें लिखनी है। अब rahat indori बताते हैं कि मुझे खुद भी नहीं पता ये कैसे ख्याल आता, ख्याल आया, कैसे मैंने सोचा कि पेंटर से एकदम शायर बन जाऊं। और ये बताते हैं कि पेंटिंग और शायरी ये दोनों एक ही चीज है, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ये दोनों बहनें हैं, साथ में चलती हैं, दोनों ही कला है और दोनों से ही मैंने तो बहुत शोहरत कमाई। लेकिन फिर भी पेंटिंग को ये ज्यादा बड़ा मानते हैं, पहला पैशन अपना पेंटिंग को ही कंसिडर करते हैं, ठीक है। उसके बाद इन्होंने दोस्तों 1973 में करीमिया कॉलेज, जो कि इंदौर में है, इस्लामिया करीमिया कॉलेज, वहां से अपना ग्रेजुएशन पूरा किया और उसके बाद एमए किया उर्दू लिटरेचर में बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी, बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है एमपी की, बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से 1975 में इन्होंने एमए की डिग्री ली और फिर पढ़ाया भी इन्होंने 10 साल गजल पढ़ाई भी, उसका अध्ययन भी किया बाकायदा, ठीक है। इनके बारे में बोला जाता है कि बाहर से सख्त लेकिन अंदर से नर्म है, है ना। फिर इन्होंने पीएचडी भी की उर्दू लिटरेचर से, है ना, एमपी में भोज यूनिवर्सिटी से उर्दू लिटरेचर से पीएचडी भी थे, तो काफी पढ़े लिखे हैं, काफी पढ़े लिखे हैं। और उसके बाद फिर उन्होंने पूरी दुनिया ट्रैवल की है। 50 साल से दोस्तों, 50 साल से परफॉर्म कर रहे हैं, मंच साझा कर रहे हैं, मंच पे जाते हैं, शायरियां बोलते हैं और 50 साल बहुत बड़ा वक्त होता है, माइक की आदत पड़ गई है इनको, ठीक है। और कुछ शायरियां तो दोस्तों इनकी बहुत ही ज्यादा फेमस है, इन्होंने पूरी दुनिया घूमी। हालांकि ये जो देखिए, एक शायर की जिंदगी इतनी आसान नहीं होती है, बहुत मुश्किल होता है। और जब यहां पे पूछा गया, गजल के बारे में पूछा गया कि आप गजल और शायर को कैसे देखते हैं, तो rahat indori ने बोला कि देखिए गजल को समझना बहुत मुश्किल है, मैंने तो काफी वक्त लगाया और बाद में मुझे समझ में आया कि अगर गजल या शायरी को समझनी है तो आपको थोड़ा पागल, थोड़ा दीवाना, थोड़ा दिलफेक, थोड़ा सा अड़ियल, थोड़ा सा आ, क्या कहते हैं कि मतलब थोड़ा जिसका दिल टूटा हो और थोड़ा सा बदजलन होना पड़ता है। क्या बात है, मतलब अलग ही एक व्याख्या करने का इनका तरीका है, है ना। तो शायर का जीवन मुश्किल होता है। ये बताते हैं कि जब मेरी वाइफ जाती थी तो अक्सर इनको लोग ताने मारा करते थे कि शायर की बीवी हो, गुजारा चलता है कि नहीं। लेकिन गुजारा तो छोड़िए दोस्तों, rahat indori ने इतना ज्यादा नाम कमाया कि अब बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में जाके ये लेक्चर देते हैं। अभी मैं इनका एक कार्यक्रम देख रहा था, वो आईआईटी दिल्ली, आईआईटी मुंबई के आईआईटी दिल्ली में था। बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में पूरी दुनिया घूम चुके हैं दोस्तों, पूरी दुनिया घूम चुके हैं।
Bahrain, Oman, Kuwait, Mauritius, America, Pakistan, Bangladesh, पूरी दुनिया। पाकिस्तान में बता रहे थे कि पाकिस्तान में ये जॉन इलिया से मिले थे, तो इनकी जॉन इलिया से मुलाकात हुई। जॉन इलिया एक और बहुत गजब के शायर, वो तो ऐसे शायर थे आज के जमाने में सबसे फेमस शायर है जॉन इलिया। उनका देहांत हो गया, ठीक है, 2002 में उनका देहांत हो गया, लेकिन उसके बाद उनकी शायरियां फेमस हुई हैं। उनके देहांत होने के बाद कुछ लोग होते हैं जब उनका देहांत हो जाता है, जब वो स्वर्ग सिधार जाते हैं, तब उनका काम फेमस होता है, जैसे टेस्ला है ना, ऐसे बहुत सारे लंबी लिस्ट है, ठीक है, अब हम खैर उसकी बात नहीं करते हैं। तो यहां पे हम देख रहे हैं कि ये जॉन इलिया से भी मुलाकात हुई इनकी। तो जॉन इलिया बड़ा एक कमाल का वाक्य वाक्य बताते हैं कि मेरा जहां पे शो था तो जॉन इलिया मुझे लेने के लिए आए, तो जहां पे मुझे जाना था वहां रोड बड़ी खराब थी, तो मैंने उनसे पूछा कि कितना वक्त लगेगा वहां पे पहुंचने के लिए, तो जॉन इलिया ने बनाया बस तीन पैक। <laughs> क्या बात है, उन्होंने बोला कि बस तीन पैक, वक्त छोड़ दीजिए, पीते पीते सफर कट जाएगा, है कि नहीं। तो ये बात बताई। और आपको बता दूं कि rahat indori ने फिल्मों में भी एज अ लिरिसिस्ट काम किया है। बहुत सारी मूवीज में इन्होंने गीतों को लिखा है, ये शायद बहुत लोगों को बात पता नहीं होगी। मुन्ना भाई एमबीबीएस मूवी आपने देखी होगी, हर किसी ने देखी, राजकुमार हिरानी की मूवी, उसमें भी इन्होंने वो जो मुन्ना भाई एमबीबीएस का टाइटल ट्रैक है ना, वो इन्होंने ही लिखा है, समझ रहे हैं। तो काफी मूवीज में दोस्तों इन्होंने काम किया है, इन्होंने अनु मलिक के साथ काम किया है। इश्क इश्क जो मूवी आई थी जिसमें अजय देवगन, आमिर खान, उसमें गाना बहुत फेमस हुआ था, नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने, ठीक है, देखो देखो जानम हम, तो वो जो गाने हैं वो इन्होंने लिखे हैं। बहुत सारी मूवीज के लिए इन्होंने मतलब एज अ लिरिसिस्ट काम किया है, बोल इन्होंने लिखे हैं। और अनु मलिक के साथ ज्यादा इनका कोलैबोरेशन रहा है। खुददार हो गया, मर्डर हो गया, मिशन कश्मीर हो गया, बहुत सारी एमबीबी, मुन्ना भाई एमबीबीएस, अब तो मुझे याद भी नहीं आ रही है, ठीक है। किताबें भी लिखी हैं इन्होंने, अभी हाल ही में इनकी बायोग्राफी रिलीज की गई है ना, मौजूद हो गया, नाराज, चांद पागल है, धूप बहुत है, इस तरीके की किताबें इन्होंने किताबें भी लिखी, ऑथर भी हैं, लिखना बहुत पसंद है, है कि नहीं। अब हम इनकी कुछ फेमस शायरीज की बात करते हैं। 40 से 45 साल हो गए हैं दोस्तों इनको परफॉर्म करते हुए, ठीक है। बहुत सारे मुशायरा, कवि सम्मेलन में परफॉर्म करते हैं, जाने माने जाने माने poet हैं ये, है ना। और ये जो इनकी पोयम है, बुलाती है मगर जाने का नहीं, ये तो एक मेटाफोर हो गई, कहना कुछ चाहते थे, कह कुछ गई ये पोयम। ये इतनी ज्यादा वायरल हुई, बुलाती है मगर जाने का नहीं, कि लोगों ने गाड़ी के पीछे ये लिखवाना शुरू कर दिया, बुलाती है मगर जाने का नहीं। एक ट्रेंड सेटर हो गई ये पोयम। अब दोस्तों ये पोयम कुछ इस तरीके की है, देखिए पोयम देखिए क्या लिखते हैं और इनका बोलने का अंदाज, ओहो। आपने अगर rahat indori को सुना होगा, अगर वो एक घंटे का भी प्रोग्राम होगा, ठीक है, जैसे मैंने तो कभी लाइव नहीं देखा, मैंने तो यूट्यूब पे ही सुना है, तो अगर वो एक घंटे का भी प्रोग्राम, तो एक घंटे कैसे, एक बार आपने उनको बस बोलते हुए सुन लिया, फिर वो एक घंटे जब पूरे होंगे तभी आप हट पाएंगे, ऐसा जादू है उनमें। ये पोयम है दोस्तों, आप देख सकते हैं। हम कुछ फेमस पोयम्स की, कुछ शायरी की उनकी बात करेंगे, ठीक है। ये जो इन्होंने लिखा कि बुलाती है मगर जाने का नहीं, ये दुनिया है इधर जाने का नहीं। अब यहां पे बताना चाह रहे हैं दुनिया, दुनिया ऐसी है तो इधर मत जाओ, ये जो तौर तरीके तुमको बताती है इसको मत फॉलो करो, ये अपने हिसाब से तुम चलो, ये बताने का मतलब ये था। लेकिन लोगों ने कुछ उल्टा ले लिया और लोगों ने बुलाती है मगर जाने का नहीं लड़की से जोड़ दिया। तो इसीलिए जो यूथ है ये इतनी ज्यादा वायरल हुई, बुलाती है मगर जाने का नहीं, कि क्या बताएं। अब इस पूरी पूरी पोएम को पढ़ते हैं हम। बुलाती है मगर जाने का नहीं, ये दुनिया है इधर जाने का नहीं। अगली लाइन देखिए, मेरे बेटे किसी से इश्क कर मगर हद से गुजर जाने का नहीं। क्या बात है, समझ रहे हैं, बिल्कुल सेंसेस में रह के। जमी भी सर पे रखनी हो तो रखो, चले हो तो ठहर जाने का नहीं। सितारे नोच कर ले जाऊंगा मैं खाली हाथ घर जाने का नहीं। वबा फैली हुई है हर तरफ, अभी माहौल मर जाने का नहीं। ओफो, डीपनेस देखिए आप, गहराई देखिए आप। अब ये लास्ट लाइन तो सबसे बेहतरीन, वो गर्दन नापता है नाप ले, मगर जालिम से डर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। ये बहुत वायरल इनकी पोयम थी, ये बहुत ज्यादा वायरल हुई, ठीक है। और कुछ बात करें दोस्तों जो उन्होंने लिखा है, तो जुबा तो खोल, नजर तो मिला, जवाब तो दे, मैं कितनी बार लुटा हूं मुझे हिसाब तो दे। ये अगर किसी को आप बोल दे तो वैसे ही इंप्रेस हो जाए, है कि नहीं? ऐसे देखिए शब्दों का ये जो माया जाल है कितना खूबसूरत है, आप खो जाएंगे, आप अपनी जो प्रॉब्लम्स है वो भूल जाएंगे। हालांकि इनकी शायरी पढ़ के आपको प्रॉब्लम्स याद आ जाएंगी। अगर आपका दिल टूटा है तब तो बेटा तुम गए काम से, है ना। अब ये देखिए, ये टूटे दिलों के लिए है। कहीं अकेले मिलके, कहीं अकेले में मिलकर झिंझोड़ दूंगा उसे, जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूंगा उसे, मुझे वो छोड़ गया ये कमाल है उसका, इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे। क्या बात है, नफ्स पकड़ ली है यहां पे, लोगों की नफ्स पकड़ ली है, हम सबके साथ हुआ है, हम सब भुक्त भोगी हैं, है ना। इसीलिए हम लोग इतना कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए हम उसी इंसान से कनेक्ट करते हैं, उसी की राइटिंग से कनेक्ट करते हैं जो हमारे साथ हो रहा है। कार्ल मार्क्स का मैं एग्जांपल लूंगा। कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स बहुत ही ऐतिहासिक व्यक्ति हैं। आप जब दास कैपिटल पढ़ेंगे, मैंने तो कितने सारे लेक्चर लिए हैं उन पे, तो आपका ब्रेन वॉश हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम कहीं ना कहीं उस चीज से कनेक्ट करते हैं। हमको पता है कि वो प्रॉब्लम जो है, जो सोसाइटी के प्रॉब्लम्स है, वो हमारे साथ भी हैं। तो जिस इंसान से हम कनेक्ट करते हैं उसकी हम रिस्पेक्ट करते हैं। वो जो लिखता है, उसकी जो लिखावट है वो अमर हो जाती है। जैसे rahat indori की, उसकी याद आई है, सांसों जरा आहिस्ता चलो, धड़कनों से भी इबादत में खलल पड़ता है। क्या बात है, वाह। बहुत गुरूर है दरिया को अपने होने पर, जो मेरी प्यास से उलझे तो धज्जियां उड़ जाएं। ओफो। एक और, छू गया जब कभी ख्याल तेरा, दिल मेरा देर तक धड़कता रहा, कल तेरा जिक्र छिड़ गया था घर में और घर देर तक महकता रहा। तो इस तरीके की शायरियां लिखी हैं, ठीक है, और हर जॉनर पे लिखते हैं, सिर्फ ऐसे ही नहीं इश्क मोहब्बत, हर जॉनर पे। अभी तो पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा लिख रहे हैं, पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा शायरियां लिख रहे हैं। अभी जो एमपी में हुआ, जो सियासत चली एमपी में, आपको पता है किस तरीके से एमपी में कांग्रेस की सरकार बदल गई है ना, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपना पूरा सपोर्ट खींच लिया और इधर दोबारा शिवराज सिंह चौहान जो हैं वो सीएम हो गए। तो वहां पे भी इन्होंने खुल के बोलते हैं, ये किसी से भी नहीं डरते, जो बोलना है वो बोलते हैं। लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं, इतना डरते हैं तो घर से निकलते क्यों हैं। क्या बात है, समझ रहे हैं आप। तो इस तरीके की बहुत सारी शायरियां हैं, ठीक है। अब वैसे तो मैंने इनके इंटरव्यूज देखे हैं, इनके बहुत सारे मुशायरे देखे हैं यूट्यूब पे, है ना, जितनी याद आती जा रही है मैं आपको बताता जा रहा हूं, लेकिन आप जरूर पढ़िएगा इनके बारे में, बहुत ही कमाल का लिखा है। जाते जाते एक और शायरी बताता हूं, एक और शायरी जो बहुत ही फेमस हुई है इनकी, ठीक है। और जब भी जाते हैं, कुछ होता है ना कि जब भी कुछ कोई राइटर्स आते हैं या कोई अगर एक्टर आता है तो आप उनसे एक पर्टिकुलर डायलॉग की जरूर डिमांड करते हैं। वैसे ही एक और इनकी बहुत ही फेमस शायरी है, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, आसमान लाए हो ले आओ जमी पर रख दो, अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, आप तो कत्ल का इल्जाम हम पर ही रख दो। मैंने जिस ताक पर टूटे दिए रखे हैं, सुनिएगा ध्यान से, मैंने जिस ताक पर टूटे दिए रखे हैं, चांद तारों को भी ले जाकर वहीं पर रख दो। कितनी डीपनेस है, आप देख सकते हैं ना। तो ये लेक्चर था, I hope Rahat Indori पे आपको पसंद आया होगा लेक्चर। अगर आप चाहते हैं कि मैं और शायर पे लेक्चर्स और पोएट्स शायर्स पे लेक्चर लेके आऊं तो मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए, पेज पे बताइए, मैं जरूर लेके आऊंगा, कोशिश करूंगा कि लेके आऊं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.